इस सल 2023 पचास ओवर्स का वर्ल्ड कप खेला जाना है और आपको मैं बता दू तीन बड़ी टीमों पर खत्रा मंडरा रहा है कि वो वर्ल्ड कप के डिरेक्ट कौलिफिकेशन से भार हो सकती है सबसे पहले मैं आपको पॉइंट टेबल दिखा दू फिर आगे के समी करन देखेंगे पहले जो पॉइंट टेबल उसमें नंबर वन पर है न्यूजहलैंड नंबर टू पर इंडिया नमबर 3 पर इंग्लेंड, नमबर 4 पर पाकिस्तान और नमबर 5 पर आस्ट्रेलिया नमबर 6 पर है बांगलादेश, नमबर 7 पर आफरीका, नमबर 8 पर वेस्ट अडीज, नमबर 9 पर साउथ अफरीका और नमबर 10 पर श्री लंका इन नामबर 8, 9 और 10 की टीम है West Indies, South Africa, Sri Lanka डिरेक्टली ये टीम सभी भी अपनी जगा नहीं बना पाई है वर्ल्लकप के लिए तो इन में से दो टीम जो हैं वो दुबारा से जाएंगी क्वालिफिकेशन राउंड खेलने के लिए अब यहां पे इन्हें क्वालिफिकेशन राउंड खेलने की ज़रूरत क्यों पड़ेगी वो इसलिए पड़ेगी क्योंकि जो टीम है उनको जगा टीम को जगा रैंकिंग के हिसाब से मिलती है जो टॉप 8 टीम है उनमें से 7 क्वालिफाई कर चुकी हैं आठवे पर वेस्ट इंडीज नोवे पर आपकी साउथ अफरिका और दसवे नमबर पर आपकी श्री लंका है तो इनमें से जो है एक टीम आगे जाएगी और दो टीमें क्वालिफाई के खेलने के लिए आगे जाएंगी देखिए वेस्ट इंडीज का उनके हाथ में कुछ भी नहीं है क्योंकि वेस्ट इंडीज को वर्ल्ड कप सूपर लिग सेक्शन में कोई मैच नहीं खेलना लेकिन आपको बताएं श्री लंका को खेलने हैं तीन मैच श्री लंका के तीन मैचेश हैं पहला मैच होगा 25 मार्च को दूसरा मैच जो होगा 28 मार्च को और तीसरा मैच होगा 31 मार्च को अगर श्री लंका इन तीनों मैचेश को जीत लेती है फिर उनके पास एक आउटसाइड चांस बनेगा डारेक्ट कॉलिफिकेशन करनेगा तो वहीं साउट अफरीका के पास नीदर लेंड के खिलाफ दो मैचेश हैं एक 31 मार्च और दूसरा दो अप्रेल को यानि अफरीका को जादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए और अफरीका फिलहाल नोवे नमबर पर है अगर अफरीका अपने बचे हुए दोनों मैच जीतती है तो मान कर चलिए नाफ अफरीका वेस्ट इंजी से उपर आ जाएगी और वेस्ट इंडीज और स्री लंका वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाइंग राउंड में खेलने जाएंगे और क्वालिफिकेशन राउंड इन दोनों को खेलना पड़ेगा तो एक बड़ी बात हो सकती है वेस्ट तो सूपर 12 में शामिल नहीं हो पाई थी और बाहर हो गए थे जो वेस्ट इंडीज है तो वेस्ट इंडीज श्री लंका अफरीका एक आगे जाएंगी और तीनों में से एक टीम जो है आगे जाएगी और आगे इन में से दो जो है वो क्वालिफिकेशन राउंड के लिए क कि जाएंगे वालिफिकेशन राउंड खेलने जाएंगे